जननी जन्मभूमि स्वर्ग से महान है, इसके वास्ते हमारा इस धरती पर जन्म हुआ, पुण्य भूमि पर, और इसलिए हमारा तन मन धन समय और पूरा जीवन इस मातृभूमि की सेवा के लिए समर्पित है। मैं आप सबसे निवेदन करना चाहूंगा कि प्रातः स्मरणीय परम पूजनीय भारत माता के चरणों में मैं प्रणाम करता हूं और आप सबसे निवेदन करता हूं कि जोरदार ताली बजाकर भारत माता का स्वागत करें और नारा भी लगाएंगे हम जरा एक बार जोरदार, बोलो भारत माता की अरे भगवान ने तो हाथ दिए रे, हाथ उठाने में भी दिक्कत है।
जय।
सभी लोग दोनों मुट्ठी बांधकर, जो मंच पे वो भी नीचे बैठे हैं, वो भी पीछे खड़े हैं, वो भी चारों तरफ से हरदा से, हृदय नगरी हरदा से आवाज गूंजनी चाहिए, पूरे भारत में राष्ट्र भक्ति का ज्वार जग जाए। बोलो दोनों मुट्ठी बांधकर, भारत माता की भारत माता की भारत माता की वंदे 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 नर्मदे हर,
जय, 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 मातरम, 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 हर हर
नर्मदे हर।
हर।
जिंदगी भर मां का आशीर्वाद भी हमें मिलता रहेगा। मैं आज मेरे जन्म दिवस के अवसर पर आप सबका आशीर्वाद लेने मैं सुबह से घर से निकला, गुप्तेश्वर मंदिर में अभिषेक करके, गौ माता की पूजा करके और बुजुर्गों का, माताओं का, बहनों का, भांजियों का, बेटियों का आशीर्वाद, युवाओं का साथ, बच्चों का प्यार, पत्रकार मित्रों का भी साथ मुझे मिला और आप सबका आशीर्वाद मेरे साथ हमेशा रहा है और वही मेरी ताकत है। उसी ताकत के बल पर मैंने हरदा, जो हमारी आन बान और शान है, इस हरदा को हिंदुस्तान का नंबर एक जिला बनाने का जो मैंने संकल्प लिया था, आप सबके आशीर्वाद से पूरा कर दिया है। कोई कमी नहीं रही है।
क्या बात है भाई, वाह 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 वाह।
मैं हमारे हरदा की जनता की ओर से और कविता प्रेमी जनता की ओर से आप सभी राष्ट्रभक्त कवियों का हृदय से मैं स्वागत करता हूं, वंदन करता हूं, अभिनंदन करता हूं। हमारी दो बहनें कवियत्री और हमारे सब भाई इस ऐतिहासिक मिडिल स्कूल ग्राउंड से हमको कविता सुनाएंगे। मैं ज़्यादा आपके बीच में व्यवधान नहीं बनना चाहता, लेकिन एक बात कहना चाहता हूं। चुनाव होते हैं, कभी हारते भी हैं, कभी जीतते भी हैं। और जीत कर कई वर्षों तक कई रहे, लेकिन अगर हम कहें कि कांग्रेस ने 55-60 साल राज किया, लेकिन अगर कहने को गिनाए तो कुछ नहीं है। पचपन साठ साल में गांव में कहीं एक किलोमीटर सड़क नहीं थी, हरदा शहर से ले एक छोटी हरदा में या बुढ़ा में या कड़ोला में या कहीं भी मसन गांव तक अंदर एक ऐसी हालत पूरे देश की थी। पीने का पानी नहीं, बिजली नहीं, सड़क नहीं, सिंचाई एक तवा जाहिर थी, लेकिन वो भी चालीस प्रतिशत पचास प्रतिशत ही होती थी, पानी नहीं आता था, उसके लिए भी आंदोलन करना पड़ता था। लेकिन आप सबके आशीर्वाद से मुझे उन्नीस सौ तिरानवे में आपने विधायक बनाया और मैंने विधायक बनने के बाद जनता का दिल जीतने के लिए, क्योंकि जब मैं चुनाव में गया तो मुझे आशीर्वाद दिया जनता ने, पर एक बात कहते थे, भैया आप जीत जाओगे, पर चुनाव के बाद विधायक बनने के बाद हमारे गांव में जरूर आना। तो मैंने कहा मैं आऊंगा। बोले नहीं भैया, अभी तक जितने भी जीत के गए आज तक पलट के नहीं आए। हर गांव में ये स्थिति थी। तो मेरे को नींद नहीं आती थी विधायक बनना में, जैसे मैं क्या करूं कि जनता का जो पुराने जनप्रतिनिधि ने विश्वास खो दिया उसको प्राप्त करना है। तो फिर मेरे को भगवान मां नर्मदा ने एक सुझाव दिया कि पद यात्रा करना चाहिए। पद यात्रा करना चाहिए। और मैंने भगवान गुप्तेश्वर के अभिषेक करके चारवा से पदयात्रा प्रारंभ की और तीन किलोमीटर गांव गया शोभापुर नदी पार करके, क्योंकि नदी में रपटा भी नहीं था, घुटने घुटने के पानी में पत्थर में से निकल के गया कीचड़ में। और गांव में एक पलंग बिछाकर गांव के लोगों ने मेरा स्वागत किया और दो बुजुर्ग गांव के मेरे आजू बाजू में आके बैठे। स्वागत करने के बाद में एक इधर से हाथ दबा, एक इधर से हाथ दबाया। तो मैंने कहा पटेल साहब, मैं उस समय बत्तीस साल का ही था, मैंने कहा मैं युवा हूँ और अभी तीन किलोमीटर चल के आया, थका नहीं, दबा क्यों रहा है मुझे? तो बोले बेटा दबा नहीं रहे, जिंदा विधायक हमारे गांव में पहली बार आया तो हम हाथ लगा के देख रहे हैं कैसा एहसास होता है विधायक क्या होता है।
है, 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 क्या बात है, क्या बात।
यह हकीकत है। सारे समाचार पत्र मीडिया मेरे साथ था, उन्होंने छापा। और यह स्थिति पूरे क्षेत्र की थी। और जब मैं पैदल गया तो कहीं सड़क नहीं, कहीं पुल नहीं, पुलिया नहीं, रपटे नहीं, सिंचाई नहीं, बिजली नहीं। और सीधे जनता से जागरूक करते हुए कहा कि मैं तुम्हारा सेवक हूं और आप सीधे कोई भी गरीब आदमी हो सीधा मिल सकता है और कोई भी समस्या बता सकता है। और एक रुपए का काम फ्री में होगा, लाखों करोड़ों के काम फ्री में होंगे। और उसके कारण जनता मेरे से जुड़ी।
गरीब से लेकर अमीर तक, किसान से लेकर मजदूर तक, और उसके कारण मैं इस हरदा जिले विधानसभा का और जिले का दौरा करके कहाँ क्या समस्या मुझे पता, और इसलिए मैंने कभी कोई आंदोलन की जरूरत नहीं पड़ी। हाँ, हरदा को जिला बनाने के लिए आंदोलन करना पड़ा। जब दिग्विजय सिंह ने कहा था कि हरदा जिला बनना असंभव है, तो मैंने कहा असंभव का संभव करने का नाम ही कमल का फूल है, ईंट से ईंट बजा देंगे लेकिन जिला बना के रहेंगे। अंठानवे ही जिला बना दिया। दस साल विपक्ष में रहा, खूब संघर्ष किया, लेकिन कांग्रेस की सरकार के सर पर जूं नहीं रेंगती थी, सड़क नहीं, बिजली नहीं। लेकिन जैसे ही भाजपा की आपके आशीर्वाद से सरकार बनी और हमने तवा नहर को खिड़कियां तक ले गए, माचक पार जो असंभव था, रेलवे लाइन के पार असंभव था वो किया, इमली ढांडा डैम बनाया। और आज मुझे बताते हुए बहुत खुशी है कि हरदा जिला मध्य प्रदेश का पहला जिला बना जो शत प्रतिशत सिंचित हो गया।
क्या बात है, बहुत बढ़िया।
शत प्रतिशत किसी का जिला नहीं है, मुख्यमंत्री मंत्री का भी जिला पूरा शत प्रतिशत सिंचित नहीं है, लेकिन आपका अपना जिला हरदा जिला मोरन गंजाल साढ़े तीन हजार करोड़ की अभी तीन महीने के अंदर शहीद इलाब सिंह हमारा एक शहीद हुआ था आदिवासी, उसके नाम से हमने योजना बनाकर नर्मदा जी से, क्योंकि नर्मदा जी में 2024 के बाद एक लोटा पानी भी नहीं ले सकते सिंचाई के लिए। ये गुजरात सरकार, मध्य प्रदेश सरकार का पुराना करार है और इसलिए अगर अभी नहीं होती तो कभी नहीं होती। और अधिकारी चीफ सेक्रेटरी से लेकर सारों ने मना कर दिया था कि असंभव हो ही नहीं सकता, लेकिन मैंने फिर कहा कि असंभव को संभव करने का नाम है कमल का फूल, चाहे जो करना पड़े करेंगे मुख्यमंत्री से लड़कर। और कराया, और वो तीन महीने के अंदर 720 करोड़ की योजना स्वीकृत कराई और उसके टेंडर भी हो गए, सिर्फ अब काम शुरू होने वाला है। और, और अभी नहीं होता तो कभी जीवन में होता ही नहीं। 118 गांव सीएम से हाथ पकड़ के घोषणा कराई थी करणपुरा में पांच गांव छह गांव की, लेकिन उसको बढ़ाते बढ़ाते 118 गांव कर दिया। अब हरदा जिले की एक एक गांव की एक एक किसान की जमीन सिंचित होगी, कोई असिंचित। पाइप सरकार का खर्चा, पाइप सरकार के, बिजली सरकार की, सिर्फ पाँच सौ रुपये हेक्टेयर किसान को देना होगा और बारह ही महीना पानी मिलेगा। ये मेरा जो सपना था कि हरदा हर क्षेत्र में नंबर वन बने, पूरा हो गया। और इसलिए मुझे अब कोई अफसोस नहीं है कि मैं विधायक नहीं हूँ तो कोई कसर रह गई, कोई काम छूट गया। सिंचाई करा दी हर घर में। मेरा गांव राधा तलाई पीने का पानी नहीं था, इसलिए मैं राजनीति में आया। सड़क नहीं थी इसलिए राजनीति में आया। आज हरदा जिले का चार सौ बावन गांव है, सभी गांव में नल जल योजना, हर हर नर्मदे घर घर नर्मदे, कोई घर ऐसा नहीं छूटा जहां सिंचाई, पीने के पानी और सिंचाई की। सड़कों की जाल बिछा दी। हरदा में इंडोर स्टेडियम, कोई कल्पना कर सकता था किसानों के लिए। एयर कंडीशन मंडी के अंदर स्टेडियम होगा जिसमें किसान हमारे सम्मेलन करेंगे, 500 सीटर रहेगा पूरा इस। बच्चों के लिए 15 करोड़ का इंडोर स्टेडियम, ऑडिटोरियम, किसानों के लिए, और सुंदर मंडी, ऐसी मंडी मध्य प्रदेश में कहीं भी जाओ नहीं मिलेगी। और नब्बे सड़कें मंडी बोर्ड से, और हर गांव में ग्यारह ग्यारह लाख के डोम, ताकि गांव में हमारे गरीब लोग शादी विवाह और कार्यक्रम कर सकें, उसके लिए हर ग्राम दो सौ बीस ग्राम पंचायत है, दो सौ तैंतीस स्वीकृत किए ग्यारह ग्यारह लाख। मैं खुद तीस साल तक विधायक रहा हूँ, लेकिन मैं भी पहले पाँच दस से ज़्यादा नहीं करा पाया, लेकिन आपके आशीर्वाद से कृषि मंत्री बना तो मंडी बोर्ड की राशि से लड़ भिड़कर हरदा जिले में दो सौ तैंतीस दिए हैं। टिमन्नी का भी कोई क्षेत्र नहीं छोड़ा हरदा जिले, हर गांव, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबके प्रयास से हमने किया है।
सबका विकास।
और ब्रिज, नदियां, जब से सृष्टि बनी जब से नदियां हैं, लेकिन रपटे भी नहीं थे। अट्ठाईस बड़े ब्रिज पांच करोड़ से लेकर पंद्रह करोड़ तक का, खरदना बिछोला के बीच में पंद्रह करोड़ का ब्रिज एक किलोमीटर से भी ऊपर लंबा बनेगा सारा। और four lane road Indore Harda Betul, जो सिंगल रोड था, जबकि नेशनल हाईवे के लिए शर्त है कि स्टेट हाईवे होना चाहिए। ये पहला देश का रोड बना जो स्टेट हाईवे भी नहीं था, जिला रोड भी नहीं था, मेजर रोड भी नहीं था, खाली सिंगल रोड था। उसको भी हमने असंभव को संभव कराया, फोर लेन कराया। जहाँ दस लाख रुपए एकड़ जमीन थी, आज करोड़ दो करोड़ रुपए एकड़ हो गई। हमारे किसान को चेहरे कमल की तरह खिला दिए। अब एक समझ, रेलवे स्टेशन खिड़कियां हरदा का सुंदर बन रहा है, सारे रेलवे ओवर ब्रिज और अंडर ब्रिज अब कहीं फाटक परेशान नहीं करेगी, नहीं तो हम एक, एक दिन में एक सौ छत्तीस बार बंद होती थी फाटक, चौबीस घंटे जाम रहता। रिंग रोड, हरदा छोटा सा शहर है, छोटी हरदा से लेकर कड़ोला तक, फाइलवाड़ से लेकर मगरदा रोड तक पंद्रह करोड़ का स्पेशल रोड दिया, वो भी किया। अब एक समस्या रही है, बाकी सारे काम हो गए कि माननीय मुख्यमंत्री शिवराज जी ने बुधनी से लेकर इंदौर तक की रेलवे लाइन निकाल दी। मैंने उस समय भी बात की थी उनसे कि हरदा तक और जोड़ दो, पत्र भी लिखा, लड़ाई भी लड़ी। उन्होंने कहा बाद में होगा, अभी पहले इसका हो जाने दो बुधनी वाला, क्योंकि हर आदमी अपने क्षेत्र के लिए करता, मैं भी अपने क्षेत्र के लिए करता था, मुख्यमंत्री ने भी अपने क्षेत्र के लिए किया। आज के इस जन्मदिन के अवसर पर मैं आप सबके बीच में घोषणा कर रहा हूं कि संदलपुर से जो रेलवे लाइन गई बुधनी से इंदौर, संदलपुर से हरदा और हरदा से चिचोली बैतूल होते हुए, ताकि अहमदाबाद, इंदौर, हरदा, बैतूल, नागपुर और मद्रास भी जा सकते हैं। जैसे ये फोर लेन हाईवे है, ऐसे रेलवे का भी बनाएंगे। मैं आपका आशीर्वाद और सहयोग आपका साथ रहेगा ना, जरा हाथ उठा के तो बता दो, देख लो। अरे आपकी सरकार केंद्र में है, प्रदेश में आपकी सरकार है, डबल इंजन की सरकार है, अब तो अपना सांसद मंत्री है, हाथ पकड़ के करा के लाएंगे और ये भी हो जाएगा बस। और इसलिए मैं संतुष्ट हूं कि मेरे मन में ये नहीं है कि मेरा कोई काम छूट गया जो नहीं करा पाए।
मन में कोई अफसोस नहीं। कई विधायक पंद्रह पचास साल रहे, लेकिन कहने को शून्य बटे सन्नाटा। पर मैंने, आपने जो मुझे आशीर्वाद दिया था उसलिए इतना काम किया है, और अभी जो काम मैंने स्वीकृत किए वो इतने चलेंगे कि पाँच साल तक कोई काम की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। और आगे भी काम करता रहूंगा, चाहे विधायक रहूं ना रहूं, मंत्री रहूं ना रहूं, लेकिन किसी हरदा के लोगों के कार्यकर्ताओं का, जनता का आपको अफसोस नहीं करना पड़ेगा।
क्या बात है,
आपका ये कमल पटेल हमेशा आपके साथ है और असंभव को संभव करने की शक्ति मां नर्मदा ने दी है, इसलिए हम करते रहेंगे और आपके बीच में वैसे ही काम करता रहूंगा जैसे अभी तक करता रहा हूं, और आगे भी जीवन भर नर्मदे हर और जिंदगी बस सिर्फ आपका आशीर्वाद और सहयोग और साथ चाहिए, और आपका आशीर्वाद सहयोग साथ है।
वाह,
आज मेरा सुबह नौ बजे से लेकर रात को दस ग्यारह बजे तक, तो आपका आशीर्वाद साथ रहेगा, वो सब होगा। और देखिए, जीवन में सफल होना अलग बात है। सफल तो बहुत लोग हो जाते हैं, कोई विधायक बनने में सफल हो गए, कोई मंत्री बनने में सफल हो गए, कोई मुख्यमंत्री बनने में सफल हो गए, प्रधानमंत्री बनने में सफल हो गए, कलेक्टर, आईएएस, आईपीएस बनने में सफल हो गए, डॉक्टर, इंजीनियर, जो चाहे बन गए, लेकिन सार्थक होना बहुत कठिन है।
क्या बात है, वाह, बहुत बहुत बड़ी बात, क्या कहना,
सार्थक होना हर किसी की बस की बात नहीं है। मैं अपने आप को बहुत सौभाग्यशाली मानता हूं कि आप सबके आशीर्वाद से, मां नर्मदा के आशीर्वाद से, जिस उद्देश्य के लिए मैं विधायक बना था, हरदा को जिला बनाना, शत प्रतिशत सिंचित करना, गांव के हर गांव को सड़कों से जोड़ना, चौकड़ी बनाना, अब तो खेतों तक की सड़कें भी बना दी है डामर और सीमेंट की पुल पुलियाओं सहित। और आने वाले पाँच साल, सात साल, दस साल के अंदर कोई भी किसान के जितने भी खेत के गोए हैं वो पूरे अतिक्रमण मुक्त होकर नपेंगे और पूरे रोड बन के बनेंगे, ताकि भले गांव में दस गोए भी होंगे दस बनाएंगे, पांच होंगे पांच बनाएंगे, पंद्रह होंगे पंद्रह बनाएंगे, कोई नहीं छोड़ेंगे। और अभी एक नया और अभियान शुरू कर रहा हूं, मेरा गांव मेरा तीर्थ। मेरे गांव को ही हम अपना तीर्थ बना लें, अपने नगर को अपना तीर्थ बना लें। उसके लिए चार पांच चीज करना पड़ेगी हमको। पहला, सामाजिक समरसता। हम कोई जातिवाद नहीं चलाएंगे, कोई ऊंच नीच नहीं, हम सब भारत मां के लाल, भेदभाव का कहां सवाल है। अभी हमसे पूछते हैं आप कौन है, आपकी जाति क्या है, तो क्या बोलते हैं अपन? हम जाट हैं, हम बिश्नोई हैं, हम गुजर हैं, हम राजपूत हैं, हम ब्राह्मण हैं, हम फलाने हैं, हम आदिवासी हैं। कुछ नहीं, हम सब हिंदू हैं, हमारी जाति हिंदू है।
हम सब क्या है? तो मेरे साथ दोनों मुट्ठी बांध के बोलेंगे कि हमारी जाति क्या है और हमारा धर्म है सनातन और हम सब हमारी जाति हिंदू। मैं बोलूंगा हम सब क्या है, तो आप दोनों मुट्ठी बांध के बोलेंगे हिंदू है। गर्व से बोलना चाहिए, हम सब क्या है?
हिंदू है।
हम सब क्या है?
हिंदू है।
आज से संकल्प ले, मेरे जन्मदिन पर प्रणाम करके बोल रहा हूं कि अब हम जाति बताएं कहां जहां हमारी रिश्तेदारी करना हो, समाज में कोई बेटी का संबंध करना हो, बेटे का संबंध करना हो, वहां रिश्तेदारी जाति बताना। बाकी जगह अभी मुसलमान से पूछो, बैठे हमारे यहाँ कि तुम्हारी जाति क्या है, वो कहेगा मुसलमान है। उनमें भी बहुत जातियां हैं। और इसलिए हम में हम गुलाम इसलिए हुए, हमारे साथ अन्याय अत्याचार इसलिए हुआ कि हमारे पुरखे जातियों में बटे हुए थे। और सुन लो, अगर इसी तरह जातियों में बटे रहे तो वो दिन दूर नहीं, जैसे पहले गुलाम हुए थे, अत्याचार हुए थे, वो आने वाले समय में हो जाएगा। टीवी पे देखते हो क्या क्या हो रहा है, उसके बाद में भी नहीं जाग रहे हैं। और इसलिए जागने की आवश्यकता है, अपने को बचाना, अपनी संस्कृति को बचाना, अपने बच्चों का भविष्य बचाना है, तो हम सबको जाति से ऊपर उठकर हिंदू बनना पड़ेगा। बनोगे कि नहीं बनोगे? दूसरा, स्वच्छता, स्वच्छ रहें। तीसरा, गौ माता को अपनी मां मानकर, हम ही हैं जितने लोग भले बैठे हैं, जो गाय का दूध दूहने के बाद में उसको डंडा मार के भगा देते। रोडों पे गाय किनकी है? हमारी है ना। सड़कों पे कट रही है, दुर्घटना हो रही है, पन्नियां खा के मर रही है। और इसलिए हमारी गाय जितनी भी किसान जो भी है, जिनकी है, अपने घरों के अंदर पाले। अगर जिसके पास व्यवस्था नहीं है वो गौशाला में भेजे, तो गौ माता की रक्षा होगी। गोबर से खाद, गोमूत्र से दवाई बनेगी, वो प्राकृतिक खेती होगी, तो उससे हमारे बच्चों का भविष्य बचेगा। नहीं तो कैंसर, हार्ट अटैक, किडनी, आज पंजाब हरियाणा खेती में बहुत आगे है, लेकिन इतना पेस्टिसाइड का उपयोग किया कि वहाँ कैंसर ट्रेन चलती है, लगभग हर घर में कैंसर है, जीवन ही खत्म है। मैं जब पहली बार विधायक बना था, जब एक दो केस आते थे साल भर में मेरे पास कैंसर के, और अब दिन प्रतिदिन दस केस आते हैं, वहाँ सहायता दिलवा दो। और इसलिए हमारा बच्चों का भविष्य बचाना है तो हमको प्राकृतिक खेती की ओर धीरे धीरे आना पड़ेगा। और पांचवा, नशा मुक्त, एमडी और नशा कितना हो रहा अभी देखो, एक गांजा पकड़ा कितने किलो। और इसलिए हम हम ही सरकार अकेली कुछ नहीं कर सकती जब तक जनता का सहयोग ना रहे। और पर्यावरण वृक्षारोपण है, और अगर ये हमने कर लिया तो मेरा गांव मेरा तीर्थ बन जाएगा। हमारे बच्चों के लिए हम अच्छा पर्यावरण वातावरण छोड़ के जाएंगे और हमारा जीवन सार्थक हो जाएगा।
मैं आप सबके उज्जवल भविष्य की कामना करता हूँ कि इसमें भी आपका मुझे साथ मिलेगा और हम अभियान शुरू करेंगे। आज मेरे जन्मदिन से ही मैंने शुरू कर दिया। आप सबका साथ चाहिए और गांव-गांव में हम समितियां बनाएंगे, करेंगे, टाइम लगेगा लेकिन होगा, क्योंकि कोई चीज़ दुनिया में असंभव नहीं है और असंभव को संभव करने का नाम ही कमल का फूल है। आप सबका सहयोग मिलेगा मेरा गांव मेरा तीर्थ बनाने में। बहुत धन्यवाद आपका। एक बार पुनः आप सबके उज्जवल भविष्य की मैं कामना करता हूं और आप सबके हमारे राष्ट्रीय कवियों को बहुत अच्छे अच्छे कवि सुना, कविता सुनाना भैया हमारी हरदा की जनता को, सब प्रसन्न होके जाए। एक बार पुनः आप सबके चरणों में प्रणाम, आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं अब कौन कवि बोल रहे थे? हाँ, एक और देवी सिंह जी कह रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी का केंद्रीय नेतृत्व हमारा भारतीय जनता पार्टी के सदस्य बन रहे हैं। मोदी जी आज दुनिया में सबसे लोकप्रिय प्रधानमंत्री है। पूरी दुनिया निराशा के वातावरण, लेकिन एकमात्र आशा की किरण मोदी जी हैं। हम सबके लिए गर्व की बात है। और इसलिए भारतीय जनता पार्टी के सदस्य बनकर इस भारत माता को शक्तिशाली, समृद्धशाली, वैभवशाली बनाकर विश्वगुरु के स्थान में पहुंचाने में अपना योगदान देकर अपने जीवन को सार्थक करें। और इसलिए जितने जितने पास मोबाइल हैं उन सबसे मैं निवेदन करता हूँ, मोबाइल निकाल लो अपने, एक मिनट लगेगा। सभी लोग मोबाइल निकाल लो अपने हाथ में, हाथ जोड़ के निवेदन है, मोबाइल निकाल कर एक मिस कॉल करना है। लिखो double eight double zero double zero two zero two four, double eight double zero double zero two zero two four. Miss call कर दें, जो सदस्य बने हुए हैं उनका आ जाएगा कि आप सदस्य बन गए, और जो सदस्य नहीं बने हैं उनको ओटीपी आ जाएगी तो वो सदस्य बन जाएंगे। और आप देखिए, मैं फिर आपसे कह रहा हूं कि लोग राजनीति को कहते हैं कि बहुत गंदी है। राजनीति गंदी इसलिए थी कि अच्छे लोग राजनीति में आए नहीं थे, लेकिन राजनीति में जब अच्छे लोग, आप जैसे लोग आएंगे तो राजनीति और अच्छी हो जाएगी और आम जनता के काम होंगे और भारत माता भी विश्वगुरु के स्थान में पहुंचेगी। इसलिए मैं आप सबको भारतीय जनता पार्टी से जुड़ने का आह्वान कर रहा हूं, सदस्य बनने का आह्वान कर रहा हूं। मेरे जन्मदिन पर आपका यही उपहार होगा कि आप भाजपा के सदस्य बनकर देश हित में, देश को आगे बढ़ाने में अपना योगदान दें। बहुत बहुत धन्यवाद। भारत माता की जय।